Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Rabindranath Tagore की biography के बारे में। Rabindranath Tagore एक पोएट, म्यूजिशियन, पॉलीमैथ यानी बहुशास्त्र का ज्ञान रखने वाले, आयुर्वेद रिसर्चर और आर्टिस्ट थे। वे लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ जीतने वाले पहले नॉन यूरोपियन थे। Rabindranath Tagore को बार्ड ऑफ बंगाल भी कहा जाता है। बार्ड यानी कवि। Rabindranath Tagore का जन्म 7 मई 1861 में कलकत्ता में हुआ। इनके माता-पिता का नाम देवेंद्रनाथ टैगोर और शारदा देवी था और इनके बचपन का नाम रविंद्रनाथ ठाकुर था। टैगोर की माँ शारदा देवी बचपन में ही गुजर गई थी और देवेंद्रनाथ बहुत ट्रैवल किया करते थे, जिसके कारण टैगोर का पालन पोषण उनके सर्वेंट्स ने ही किया। द्विजेंद्रनाथ टैगोर के सबसे बड़े भाई एक फिलोसोफर और पोएट थे। दूसरे भाई इंडियन सिविल सर्विस में अपॉइंट होने वाले पहले भारतीय थे, जिनका नाम सत्येंद्रनाथ था। ज्योतिरिंद्रनाथ उनके एक और भाई म्यूजिशियन, कंपोजर और प्लेराइट थे, जबकि उनकी बहन स्वर्णा कुमारी एक नॉवेलिस्ट थी। बहुत यंग एज में ही टैगोर बंगाल रेनेसां यानी पुनर्जागरण का हिस्सा बने और उनके परिवार ने भी इसमें एक्टिव पार्टिसिपेशन किया। आठ साल की उम्र में उन्होंने पोएम लिखनी शुरू कर दी और मात्र 16 साल की उम्र में उन्होंने आर्ट वर्क्स कंपोज करने शुरू किए। 1877 में उन्होंने भिखारिनी नाम की शॉर्ट स्टोरी लिखी और अठारह में संध्या संगीत नाम की पोएम्स की कलेक्शन। वे कालिदास की क्लासिकल पोएट्री से काफ़ी प्रभावित हुए और अपनी खुद की क्लासिकल पोएम्स लिखनी शुरू की। 1873 में जब कई महीनों तक उन्होंने अपने पिता के साथ भ्रमण किया, भारत के कई हिस्सों में गए और कई विषयों की नॉलेज गेन की। जब अमृतसर में रहे तो सिख धर्म जाना, समझा और इस पर छह कविताएं और रिलीजन पर कई आर्टिकल्स लिखे। उनकी ट्रेडिशनल एजुकेशन इंग्लैंड में एक पब्लिक स्कूल में हुई थी और 1878 में वे अपने पिता की इच्छा अनुसार बैरिस्टर बनने के लिए फिर से इंग्लैंड गए थे। वो स्कूल की पढ़ाई में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं थे और उन्होंने कॉलेज भी ड्रॉप कर दिया। उन्होंने इंग्लिश, आयरिश और स्कॉटिश लिटरेचर के एसेंस को समझा और भारत लौटकर मृणालिनी देवी से शादी की। इनके पिता ने मेडिटेशन के लिए एक बहुत बड़ी ज़मीन खरीदी थी जिसका नाम शांति निकेतन रखा।
देवेंद्र नाथ टैगोर ने 1863 में आश्रम की स्थापना की और 1901 में Rabindranath Tagore ने यहाँ एक ओपन एयर स्कूल खोला। वो एक प्रेयर हॉल था जिसका नाम मंदिर था और इसके अलावे इसे पाठ भवन भी कहा जाता था। यहाँ पेड़ों के नीचे क्लासेस होती थी और ट्रेडिशनल गुरु शिष्य मेथड से पढ़ाई होती थी। दुर्भाग्यवश टैगोर की वाइफ और दो बच्चे गुजर गए और वो अकेले पड़ गए और इसी दौरान उनके वर्क्स विदेशी रीडर्स के बीच फेमस हुए और 1913 में गीतांजलि के लिए इन्हें लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ मिला। और आज शांति निकेतन वेस्ट बंगाल की एक फेमस यूनिवर्सिटी है। इसके अलावे उन्होंने विश्व भारती यूनिवर्सिटी की भी स्थापना की। अगर बात करें इनके Literary works के बारे में तो Rabindranath Tagore ने कई पोएम्स, नॉवेल्स, शॉर्ट स्टोरीज और ड्रामाज लिखे। इसके अलावे उन्होंने पेंटिंग, ड्राइंग और म्यूजिक में भी काम किया। Rabindranath Tagore ने तीन देशों का राष्ट्रीय गीत भी लिखा, भारत, बांग्लादेश और श्रीलंका का। 1880 में उनकी नोवेल गोरा पब्लिश हुई थी। नष्टनीर 1901 में, चोखेर बाली 1903 में, घरे बहिरे 1916 में और उन्नीस सौ उनतीस में उनकी नोवेल जपा जोग पब्लिश हुई। इसके अलावे भिखारिनी, काबुली वाला, शुदिस्ता पाशन, हेमंती ये उनकी कुछ फेमस शॉर्ट स्टोरीज हैं। बालक, पुराबी, सोनार तोरी और गीतांजलि ये पोएम्स की कुछ फेमस कलेक्शंस हैं। 60 साल की उम्र में Rabindranath Tagore ने ड्राइंग और पेंटिंग भी शुरू की, लेकिन फिर समय के साथ इन्होंने पेंटिंग छोड़ दी क्योंकि वो पेंसिल से ज़्यादा इरेजर यूज़ करते थे और अपने आर्ट वर्क से संतुष्ट नहीं थे। उनका आखिरी समय काफ़ी कष्ट में गुजरा। 1937 में टैगोर कोमा में चले गए और बहुत सफरिंग के बाद 7 अगस्त 1941 को 80 साल की उम्र में इनका निधन हो गया। तो ये थी Rabindranath Tagore की biography. आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.